सच्चा दोस्त कितनी बार भी रूठे उसे मना लिया करो, क्योंकि असली मोती हर बार भिखरने के बाद भी चुन लिये जाते हैं, जिस व्यक्ति में जितना एहसास होगा वह उतना ही खुबसुरत होगा, पूरे की खोईश में अफसर इंसान बहुत कुछ खो देता है, पर व तो अगर आपकी निंदा होगी, तो आपको सावधान होने का मौका मिलेगा, जो समझे भी और आपको समझाए भी, दुनिया में उससे प्यारा कोई रिष्टा हो ही नहीं सकता, क्रोध और आधित दोनों के आने के बाद ही पता चलता है कि नुकसान कितना हुआ है, हमें रं अपने फैसलों के परिनाम के लिए किसी को दोश नहीं देता, रिष्टा और धन दोनों को खोना आसान है, पर उन्हें कमाना मुश्किल है, अक्सर समय पर समझ नहीं आती और समझ आने पर समय निकल चुका होता है, उनके ही जिन्दगी में तकलिपे हमेशा दस्तक देती है जो जिम्मेदारी उठाने को तयार रहते हैं, और जिम्मेदारी लेने वाले कभी हारते नहीं, वो जीतते हैं या फिर सीखते हैं, अपनी हैसियत का कभी भी अभिमान मत करना, उडान जमिन पर ही शुरू और जमिन पर ही खतम होती है, अगर इंसान ही नहीं रहेगा, तो उ जो पास है उसकी कदर करना, जरासी रंजिश पर न छोड़ अपनों का दामन, जिन्दगी बीच जाती है अपनों को मनाने में, जो हर हाल में खुश रहना जानता है, जिन्दगी उसी के सामने सर जुखाती है, ये मंजिले भी कितनी जिद्धी होती है, हासिल कहा नसीब से होत जाते हैं, जहां होसले बुलंद होते हैं, कुछ जादा खौईश तो नहीं है जिन्दगी से, बस अगला कदम पिछले से बहतर हो, याद रखना, पैसा सिर्फ एक ही भाशा बोलता है, अगर आज तुमने मुझे बचा लिया, तो कल मैं तुम्हे बचाऊंगा, संघर्ष मे इंसान अकेला ही होता है, सफलता में हर कोई साथ होता है, जिस जिसने इध्यास रचा है, ये जगुसी पर हसा है, हमारे जीवन में चार महत्वपूर्ण शिक्षक हैं, अकेला पन, असफलता, खाली जेप और धोके बाद, जीवन में उन्चाईयों को छुना है, तो कड़ी मेहनत करनी ही पड़ेगी, बुरा वक्त इसलिए भी आता है, कि वो आपको अच्छे लोगों से मिलवा सके, ढलना तो सभी को है एक दिन, चाहे मनुष्य हो या सूरज, होसला सूरज से रखो, जो हर रोज ढलके भी नई उमीद की किरन लेके निकलता है, दुनिया बड़ी अजीब है, यहां सचे लोगों को धोका और अच्छे लोगों को मौका जरूर मिलता है, अकेले रहने में ही सुकुन मिलता है, क्योंकि किसी के चोड़ पहुंचाने का डर नहीं होता, जिंदगी में दुबारा तो सब कुछ मिल सकता है, लेकिन वक्त के साथ खोया हुआ रि इसे पहले शब्द सुकते हैं, दूसरी बार आशू सुकते हैं, तिसरी बार जज़बात सुकते हैं, और फिर इनसान गिरगिरा तानंग, पत्थर बन जाता है, कितना बुरा लगता है उस वक्त, जब हमसे कोई जूट बोलता है, और हमें सच का पता पहले से होता है, जिस के प्यार में हम सब कुछ लुटा देते हैं बदले में सिर्फ प्यार देने तक कि भी उसकी आउकाद नहीं होती आप शक्तिशाली हो ये बहुत अच्छी बात है पर ये नहीं बूलना चाहिए कि वक्त सबसे शक्तिशाली होता है